हेलो एवरिवन स्वागत है आपका राजस्थानी जाएका चैनल पर और आज हम बना रहे हैं मूंग डाल का हलवा तो चलिए शुरू करते हैं मैंने यहाँ पर 250 ग्राम बिना शिलके वाली मूंग डाल ले ली है इसको मैंने ओवरनाइट भी गो लिया था और इसको अच्छे स हमने दाल को पीछ लिया है यह देखिए अब हम इसको बाउल में वापस निकाल देंगे यह देखिए हमने इसको बाउल में निकाल दिया है अब हलवा बनाना शुरू करेंगे यह देखिए यहाँ पर मैंने एक कड़ाई ले ली है इसके अदर मैंने 250 ग्राम गी डाल दिया है मूंग दाल का हलवा बनाते टाइम आपने जितनी दाल ली है उतना ही आपको गी लेना है मैंने यहाँ पर 250 ग्राम दाल ली है तो मैं घी भी 250 ग्राम लूँगी घी को गरम होने से पहले ही पिसी हुई दाल को इसमें डाल देना है इसको चलाते रहे आपको हलवा लगातार चलाना है नहीं तो यह नीजी ची पक जाएगा ताल को तब तक पकाना है जब तक कि इसका कलर चेंज नहीं हो जाता यह देखिए हमारा घी जो है वह इसमें दिखाई नहीं दे रहा है गी वापस बाहर ना आ जाए तब तक इसको पकाना है और लगातार चलाते रहना है आपको दाल को लगातार चलाते रहना है लवा बनाते टाइम आपको गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखना है और इसको तब तक पकाना है जब तक इसका जो घी है वो बाहर नहीं आजाता और डाल का कलर जो मुद नहीं हो जाता तब तक इसको लगाता आप जलाते रहे छोड़ना नहीं है इसको यह देखिए मूंकी दाल हमारी अच्छे से बुन गई है यह साइड में से गी भी निकलने लगा है और यह देखिए इसका कलर भी चेंज हो गया है और यह इसको चलाने में जएदा जोर भी नहीं लगाना पट रहा है और यह चिपक भी नहीं रही है इसको बुनने में कम से कम 30 से 40 मिनट लगे हैं अब हम इसमें तीन ग्लास पानी डाल देंगे मैंने इसमें तीन ग्लास के करीब पानी डाल दिया है अब इसको लगातार चलाना है यह देखिए हमारा हलवा गाड़ा होने लगा है और उचल रहा है इसकी फ्लेम को लोपर कर दें और इसको चलाते हुए पकाएं अब देखिए हमारा हलोई में से साइड से गी निकलना शुरू हो गया है और यह देखिए हमारा जो हल्वा है वह स्पैचुला के बिल्कुल भी नहीं चिपकरा है यहां पर मैंने थोड़ी सी बदाम ली है इसको मैंने भीगो कर रख लिया था और इसकी चिलके भी उतार लिया है यह डाल देंगे अब हम इसमें थोड़े से बिगे हुए काजू डालेंगे अच्छे से मिला लेंगे अब हम इसमें एक चममच इलाइची पाउडर डालेंगे अब मैं इसमें दो कप शुगर डालेंगी आप मीठा अपने हिसाब से डालें जाइँ प्सेशा है यह देखे है चीनी डालते ही इसका थठोड़ा कलर चेंज हो गया है 10 मेड तक अब डालेंगे तक चीनी अच्छे से घुल जाए अंदर आप आप चीनी गुल ने के साथ ही कलर भी थोड़ा चेंज हो जाएगा और चीनी के गुलते ही हमारे हल्वे का कलर चेंज हो गया है अब आखिर में हम इसमें ये बीगे हुए किश्मिश टाल देंगे मौंकी दाल का हल्वा बिल्कुल तयार है अगर आपको ये रेसिपी अची लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें